यह मेरा सवभाग्य है कि बारा साल में एक बार जो महापर्व होता है उसी कारिकाल में प्रधान मंत्री के रूप में देश के सेवा करने का मेरे पास जिम्मा है और इसलिए प्रधान मंत्री के जिम्मेवारी के तहट उसी कालखंड में मुझे इस पवित्र अवसर पर आप सबके आशिरवाद प्राप्त करने का सवभाग्य मिला है स्रवान बेलगोला अकर के भगवान बहुबली महामस्तक अभीशेकम इस आउसर का और आज यहां इतने आचारिय भगवन तबुनी और माताजी के एक साथ दर्शन प्राप्त करना उनके आशिरवाद का प्राप्त करना ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सौभाग्या है जब भारत सरकार के पास कुछ प्रस्थाव आये थे यहां पर यात्रियों की शुविधा को देख करके वैसे कुछ ववस्ता ऐसी होती है कि आर्केलोजी सर्वे अब डिपार्टमेंट को कुछ चीजे करने में बड़ी दिक्कत होती है कुछ ऐसे कानून और नियम बने होते हैं लेकिन उन सब के बावजुद भी भारत सरकार यहां पर आने वाले यात्रियों की सुविधा के लिए जितना भी प्रबंदन में भाग ले सकती है जो जो व्यवस्ता खड़ी करने के आवश्यक्ता होती है उन सब में पूरी जिम्मेवारी के साथ अपना दाईत्रों निभाने का प्रयास किया है और यह हमारे लिए बहुती संतोश की बात है आज मुझे एक अस्पताल के लोखारपन का भी आउसर मिला बहुत एक लोगों की माननेता ये है कि हमारे देश में धार्मिक प्रबुतियां तो बहुत होती है लेकिन सामाजिक प्रबुतियां कम होती है ये परसिप्शन सही नहीं है भारत के संत महंत आचार्य मुनी भगवन सब कोई जहां है जिस रूप में है समाज के लिए कुछ लुग भला करने के लिए कारियरत रहते है आज भी हमारी ऐसी महान संत्र परंपरा रही है कि 20-25 किलो मिटर के फास्रा कारते अगर कोई भूखा इंसान है तो हमारी संत्र परंपरा की वेबस्ता ऐसी है कहीं न कहीं उसको पेट घरने का प्रबंध किसने किसी संत्र के द्वारा चलता रहता है कई सामाजिक काम शुक्षा के छेत्र में काम आरोके के छेत्र में काम व्यक्तियों को नसा से मुक्त करने के काम यह अनेक प्रबूर्तियां हमारी इस महान परंपरा में आज भी हमारे रुशिमुनियों के द्वारा उत्राही अथक प्रयास करकर के चल रही है आज जब गुम्ते स्थुदी के और मैं नजर कर रहा था तो मुझे लगा कि मैं उसे आज आपके सामने उद्गृत करूँ और गुम्ते स्थुदी में